किसान इस नसरी क्या करती है कि जिस वेराइटी का किसान डिमान कर रहा है उसी वेराइटी का पोदा उसके पाट जाए उसका एक एक ट्रे पे हम बारकोड जो कंपने के द्वारा दिया जाता है बारकोड वो ट्रेकिंग सिस्टम हम एंचन करते हैं ताकि किसानों को पूरी टांप्यरेंश ही नमस्कार किसान बैयो मैं यस्वंत एक बार फिर आप सभी का आसान खेती यूट्यूब चैनल में स्वा वेराइटी मार्केट में काफी सारी है और लगभग सभी वेराइटी हमको अच्छा उत्पादन भी देती बस बात होती है पौधे की क्वालिटी की अगर हमने पौधा अच्छे से तयार कर लिया है अगर हमने न्यू मजबूत कर दी है तो उपर हम दस मंजिल भी खड़ी क आज इंपोर्टेंट बात यह है कि वेराइटी वेराइटी के बाद में पौधे की क्वालिटी तो आज हम जानने के लिए कि पौधे में क्वालिटी कैसे बढ़ाएं और पौधे को हम अच्छी तरीके से ग्रोथ कैसे करें ताकि फिल्ड हमें जानने के बाद में वो वेज का पौधा केसे response करता है और कितना हुद पादन किसान भाईयो को देता है जानने के लिए आप वीडियो के अंतर तक बने रहें साथ ही साथ बेल अकान बेटन पर वी क्लिक करें ताकि एसी ही महतुपूर्ण जानकरियां आपको अहीं समय पर मिलती रहें और आने वाले समय में आप अच्छा हो पाधन लेते रहें तो देखी किसान भाईयो अभी हम किसानित नर्सरी के ओनर दीपक जी और रहुल जी के साथ में बेठे हैं तो आज हम इन से पूरी विस्तरत जानकारी लेने वाले हैं जो कि हमने अभी आप से सेर किया था सबसे पहले सर आप वाईयो का आपका पड़िशे से नामस्कार किसान शातियों मैं रहseason लीकि नशरी यह में रहने वाला किसानित नर्सरी की निध्य तीन साल का अनुभव हमारा वीनार के जो डारेक्टर है स्री वीमल जी चावडा जी उनके सानिध्य में हम वीनार नर्सरी का सुपर वीजन पूरा मेनेजमेंट वहाँ पर देखते थी तो हम लोग का एक जो आज अच्छी पहल जो किसानी नर्सरी का वुद्ध जो निव है व सेट अप किया है तो यह कैसे इसकी सुरवात हुई थी राब राम किसान सात्यों मेरा नाम दीपक नागर है और मैं देवास का रहने वाला हूं जैसा कि सर ने बताया कि राहूल हम दोनों का कैसे जोड़ी बनी तो हम कोलेज से ही साथ में थे हमने साथ में पढ़ाई करी और पर हमने सब अनुभव लिया साथ में और निमाड की धरती पर हम दोनों रहने वाले मालवा से हैं बट सब जो आते वह हम से यहीं प्रस्न करते हैं कि आपका यहां कैसे आना हुआ वो सब चोड़के तो यहां पर हमने देखा कि निमाड में जो की वेजटेबल का बहुत वीमल सर ने हमको आशिरवाद दिये और एक हैं हम आज आज ये तीन वर्सों में उनके आशिरवाद से उनके सपोर्ट से आज इस मुकाम पहेग हम काफी अच्छी जगह पर मद्ध पदेश में करीब तीन हैरी प्लस किसानों के पास हम आमारी सर्विस को पहुँचा रहे है इसके बारे में मैं भी आप से कुछ बताना चाहूंगा दिपक जी जो मेरे परसनल अनुबव है मैंने करीब साथ साल तक खेती करिये जिसमें गिल्की लोकी बिंडी करेला तरबूज खरबूज लगब साभी सारी प्रकार की खेती करी और काफी अच्छे तरीके से उत प्र पहले कि वेराइटी सागर लेता था मतलब यह जितनी भी वेराइटी जैए और इन वेराइटी ने कभी मुझे दोखा नहीं तो रहुल जी अभी किसान भाईयों को सबसे पहले बताइए कि सबसे बड़ा कन्फूजन या होता है कि वेराइटी हम वेराइटी कौन से चैन कर बिल्कुल एक सटिक प्रस्ण है आपका कि वेराइटी सबी कमपनियों का अलग-अलग छेतर में अपना अर और इंडी फाम होता है और वह जो वेराइटी आप बनाते हैं कमपनिया बनाती है वह हर एक प्रटिकुलर एरे के लिए इस्पेसिफाइश होती है कि उस एरे के ज जैसे निमाठ शेतरम बेट हुए यहां पर अगर वाइरस का अगर प्रेसर के बात करना जाया तो सबसे ज्यादा प्रेसर है तो यहां पर वेराइटी मतलब वह सबसे हाई पावर जो रहेगी होह यहां पर बीड करेगी तो अब भी किसानों का क्या है कि हमने इस विराइट किसान कि क्या करती है कि वरकोड रोटरर के द्वारा देया जाता रैखिंग करते हैं और का ईसमें में बीच में रूखना चाऊंगा को व्हूया लेकिन को पता ही नही здоров spoken वेड़ी में काम कर रहे उस वे जो अच्छे इस सब्सक्रा करते हैं इसका पिछ साल एक साल को डाटा रहता है और विद्वेक रेता है बिमारी को लेकर अच्छे प्राइश को को लेकर उत्पाधर को लेकर क्वालिटी को लेकर ले कर जो पूरा निच्छाड है जिसको बोलते सरांस रेता है उस एरिये का वही हम किसानों को बता दे कि आप इस वेड़ाइटी की और जा सकते हो यह विडिल लगाना आपके लिए लाब दायक रहेगा लास्ट मेरा पुराना वीडियो है उसमें आमने यही बताया था किसान भाईयों को कि आपको आपके आसपास के करीब दस गाउं के जो अच्छे फर्मर है आपको उनसे फिडबेक लेना है कि कौन सी लगाना और जहां से सबसे यादा नाम निकल करा आपको उस वेराइटी को आख बंदेट के लगा देना क्योंकि सबसे बेस्ट फिल्टर यहीं होगा इससे बढ़िया कुछ हो नहीं सकता है अब राहुल जी सबसे इंपोर्टेंट सवाल यह है क्योंकि अभी में भी किसान हूं मानलों अगर एक में किसान की नजरिये से बात क चाहा रहे हो वह सभी पोदे एक समान जैसे कि आप देख रहो पूरे एक समान है एक समान रुप से होना चीए बड़ा नी होना थी एक समान होना तीसरी सबसे महत्कुन बात है कि जब खिसान पोदा आपने खेट पे लगाता है पोदा ट्रांस्प्लांटिंग के बाद जो उसके दो बाद यव बिच दिन वाद तीस दिन बाद किसान अपनी फसल को देखता है जूर एक चाहिए एक पोदे का बिधे का बेंका भी सुरों दिया आने वाले जो समया आएगी अभी क्या था कि जीप और सेग्मेंट हरी और लाल के लिए दोनों करते हैं तो नोर्मल अच्छा पोदा अगर किसान लगाता है अच्छी तक्निक से करता है तो पच्पंट से सार दिन में पहली तुड़ाई कर लेता है किसान सफल रूप से और यह उत्पादन अगर हम एकड़ के चार भाई यह तो चारों भाई का विकास एक समान नहीं इसी प्रकार है कि जब हम एक प्रिकेट अगर बीच काम डालते हैं तो उसमें जितने भी बीच के संक्या आती है सभी की ग्रोथ एक समान नहीं रहेगी पूच उसमें दस परसेंट तो जर्मिनेशन ही नहीं आएगा सब्सक्राइं तक चाकरते हैं कि कमजौर एक समान व्रोद करेगी और एक समान उत्तादन हर एक पूदे से ब्राबर उत्तादन आपका Python को मिलेगा में street नत भाजार में भूत हैं किसान इस नर्शरी का पौदा कीशान क्यों ले इसकी लिए टहिए ज़से मांग रहा है उसका सथ प्रतिश्थ वही बीच वही पोदा विराइटी नेसे उसमें इंचेक पेश रहता है लेंगे बागि चिच जो रहती हो आंतरीक रहती है उसको लगन आखों से मतलब अपनी आखों से देखनी है उसके लगती है जो कि आने वाली फसल के बहुत मरपून है तो वह चीछ न जाए तो हम लोग का दूसरा उद्देश है रहता है कि किसानों को बीमारी रहीत पहोदा जाए जो नर्सरी खेती की नीव है उसमें किसानों की उमीदों पर हम खरे उतरते हैं जो किसानों को अवश्री टाइप काम प्लांट सेडी करके देते हैं वह इस टाइ का सबसे पहळा हो गया मीडिया इसमें यह हमको किसी भी प्रकार के इसने नहीं हो गा दूसरी बात हम इसमें बड़े गलका यूज करते हैं कि किसानों को जो जड़े हैं वो पोधे की जड़े ज्यादा से ज्यादा जैसे कि सर आप देख रहे एकडम सफेज जड़े हैं और जड़ से एकडम भरा हुआ है हें यहां पर आदमी खड़े नहीं होता है वहां पर एसे चुपता है कि फ्लांड है उसको अपन सर्वाई करते हैं जो कि यहां पर 10-15 मैं को ट्रास्ट्राइंटिंग चाली हो जाती है तो ऐसे में सरवाई करना, ऐसा मजबूत पोधा बनाना, सभी नरसरीवालों को मैं तो अपनी साइट से धनिवाद दूँगा कि वो इतना अच्छा पोधा बना के देते हैं और जो कि किसानों के लिए बहुत फाइदेमन होता है, तिसरी बात आती सर, इसमें बैलेंस फर्टि में तो वेसे हम प्लांट्स को इस्ट्रोंग बनाने का एक यह भी राज होता है, कि उसको सब चीज़ें बात तोल के देते हैं, किसानीत नरसरी में हम PPM में काउंट्स करते हैं, नैट्रेट कितने फॉर्म में देना है, हमको ECPH बहुत इसमें माइन रखता है, खेती में और सब चीज़ें सेम होती है, ECPH बहुत ही माइने रखता है, नरसरी में ही वो मैनेज करके देते हैं, किसानों को, कि ECPH हमारा बैलन्स रहेगे, हमको आपको पता है, कि साड़े-पास से लेकर साथ के बीच में सारे फर्टिलाजर उपलब्द होते हैं, तो वो हम पी यहां पर ब समस्था है, वो कम हो, मैरी जो उत्वादन लेने के समताव भडए, मैरा खर्चा कम हो यही वद्द्दे से सर पोधा आपका खड़ा रहना चाहिए, तो आपका जिसके पोधा लगा तो उसके तीसरे चोथे दिन में उसमें फुटाव जड़ का डूथ और फुटाव चालू को मिलेगी आप नाम देखो किसानी नर्शरी तो इसमें पहले निर्शन को सब्सक्राइब कर देख सकते इसे तर बूच का पोदा सर ने बताया कि 4 इंची के लगभा क्या है यह इसने क्योंकि तर्बूच की छिति मैंने भी पाच्छे साल की वहिए तो उसमें जो पौदे लिपक जी जैसे अभी राहूल जी ने बताया कि हमारी खासित यह है कि पउधा स्वस्त होना चाहिए पउधाय में ग्रोत अच्छी होनी चाहिए तभी वह फिल्ड में जाके सर्वाइब करेगा रोग प्रदी रोदक चमता उसके अच्छी रहेगी और उत्पादन देगा तो जहां से भी किसान ले वह अच्छी जगे से पोधा ले हम चाहते कि सभी किसानों का विकास हो और विकास तब होगा तब वह स्मार्ट पोधे की पहचान मैं इसके माधियम से आपको बताऊंगा कि जो जड़े होती हैं जड़े जो एकदम आपको देख रहे के स्वस्तें मज सब्सक्राइब करें दूसरा आप देखोगे कि यहां पर भी हमने मेंशन किया है कि मजबूत तना आप देखोंगी हरी और जो एकड़म घृनिश आप देख रहे हो यहां पर भी सब जगे आपको गरिंश दिखेगी एकडम बीमारी रही पत्तियां आपको देखना को आप फुटाओ कि अगर हम बात करें तो आप देखो कि हर एक नोट के पास आपको ऐसे फुटाओ आएगा जो की पोधे को छत्री नुवा बनाएगा तो फुटाओ भी होना चाहिए उसमें हर एक नोट के पास पोधे की जो परियाप्त लंबाई होती है वो करीब 6-7 इंच के आपका होना चाहिए परियाप्त साइज होई होती है तब जाकि आपका मजबूत आपका संतुलित बल्वान पोधा आप ले सकते हैं अगर आप किसानित नर्सरी तक नहीं पहुत पा रहे हैं या फिर किसी कारण से हमको यहां का पौधा उपलब्द नहीं हो रहा है और आग अच्छी जानकारी आप तक भेजने की कोशिस कर रहे हैं क्योंकि लास्ट यहीं होता है हमारी फसलों के उपर अगर बीमारी कम आई है तो पौधा स्वस्त रहा तो वह वेजिटिटिव ग्रोध भी अच्छी लेगा और लास्ट में फाल की क्वालिटी के साथ में हम पो उत कर दिया है समारोत धूर किसानों को दे अब बात आती है अप्तर सेल सर्वीश सरुक्राहिमा 。 बात करें तो सर वो तो कंडिसन देख के हम रिकमेंड करते हैं बड़ो किसान का कहना था कि सर मैंने यह डोस चलाया और उसके आपर चिली उसने कोई दूसरी ग्रेट्स नी चले है हमारा सर जन्रिक है जो एक संतुली तहार अवश्कता होती है पोदों को हमने वसी की एक रेसी करें प्रिवेंटिव में सारे काम करें क्योंकि हैं जो कि किसान उसको अवोइट करता है और उसके बहुत सारे उसको नुक्सान होते हैं जो कि हमने फिल्ड में रिलाइस करवाया है सर इसी आज देखेंगे हम वाटर सोलबल की मैं बात करूं पहले किसान दो किलो डालता था आज वो करीब देखेंगे कई-कई गाउं ऐसे हो गए हैं, वो एक कटे-कटे डाल दे रहा है, 25 किलों का बेक पुरा बाल, बल सर वो कोई जाइज नहीं है, अगर वहीं पर हमने अगर ECPH बैलेंस करके करा, मलबी पेट का हजमा खराब है, तो वैसे जमीन का हजमा हमने खराब कर दिया, ECPH को बिगाड दिया, वहीं पर अगर हमने ECPH अगर मैनेज करा सर, तो गारेंटी के साथ, अगर आप दो किलो भी डालोगे ना, तो फोधा आपको उठा के बोल देगा, हाँ मैंने कुछ खाया है, बहुत सारी बारी कि आम नाइट मिटिंग के माधियम से, प्रेज दन्यवाद किसान भाईयो, बहुत बहुत दन्यवाद राहुल जी, दिपक्ष जी आपका, कि आप किसानों के हित्में इतना अच्छा काम कर रहे है, दन्यवाद सर, आपका भी बहुत बहुत दन्यवाद, आपके चैनल के माधियम से, आपके माधियम से, जो हमारी बाते है वो किसानों के पास आपने रखी जो कि किसान उसका फाइदा लेंगे जी, धन्यावाशा